हेलो फ्रेंड्स, मैं अजय सिसोदिया और आज आप देख रहे हैं typescript. तो आज हम देखने वाले हैं typescript union. नॉर्मल आपने देखा भी होगा, javascript में यूज किया होगा। जब किसी डेटा का टाइप डिफाइन करते हैं तो हम एक से ज़्यादा टाइप डिफाइन कर सकते हैं, तो javascript अलाउ करता है इसको। तो जैसे मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल ले लेता हूँ और कोड, और इसको मैं बना लेता हूँ जैसे javascript में आपने इस तरह से लिखा होगा, ठीक है, let code is equal to something. तो जो भी वेरिएबल आप डिक्लेयर कराते थे तो वो खुद ही कंपाइलर उसको समझ लेता था कि भाई ये इस नंबर टाइप का है या फिर स्ट्रिंग टाइप का। पर यहाँ पर typescript में आप जो है इसको यहाँ पर टाइप दे सकते हैं उसका। जैसे मैंने इसको नंबर लिया, इसका टाइप लिया नंबर, तो मैं इसमें नंबर यहाँ पर नंबर मैं दे सकता हूँ, ठीक है। इस वेरिएबल नंबर मैं नंबर से इनिशियलाइज करा सकता हूँ, कोई वैल्यू दे सकता हूँ न्यूमेरिक, ठीक है। लेकिन उसमें मैं स्ट्रिंग वाली नहीं दूंगा, वरना typescript क्या करेगी, इसको एक एरर शो करेगी। देखिए मैंने यहाँ पर लिया स्ट्रिंग, उसने एरर शो कर दिया, ये देखिए। तो ये यहाँ पर लिखा आ रहा है स्ट्रिंग is not, क्योंकि यहाँ पर आपने टाइप दिया नंबर और स्ट्रिंग ले रहे हैं। तो मैं यहाँ पर एक, ठीक है, यहाँ लिख दूंगा, इस तरह से लिख देंगे स्ट्रिंग। तो यहाँ पर अब इस कोड का दो टाइप, हम इस वेरिएबल के दो टाइप डिफाइन कर लिए, एक तो नंबर और एक स्ट्रिंग। तो अब चाहे इसमें आप नंबर में नंबर लो इस वेरिएबल में, या फिर आप रखो स्ट्रिंग, दोनों यहाँ पर काम करेंगे। तो ये होता है union, ठीक है। बस इन दोनों के बीच में एक पाइप वाला सिंबल आता है, ठीक है। तो इस तरह दे सकते हैं हम, एक से दो से ज़्यादा भी दे सकते हैं, एक से ज़्यादा मतलब कितने भी दे सकते हैं उसको। तो कहीं कहीं ऐसी बहुत ज़रूरत पड़ जाती है, जैसे कोड लिखा है और यहाँ किसी कभी तो नंबर में आ रहा है वो, कभी वो स्ट्रिंग में लिखा जाता है, तो ऐसे में नंबर और स्ट्रिंग आप ले सकते हैं और इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इसको कंपाइल करा के देख लेता हूँ। मेरे से कंपाइल की ज़रूरत नहीं है, ये तो हमें साफ नज़र आ रहा है, कोई एरर शो नहीं कर रहा है, ठीक है। वो हम बाद में देखते रहेंगे। फिलहाल मैं चाह रहा हूँ कि छोटे छोटे वीडियो बनाऊँ और जो बेसिक चीज़ें वो मैं यहाँ पर typescript में बताता जाऊँ, ठीक है। तो यहाँ तो पहले ही पता चल जाता है कोई एरर शो नहीं कर रहा है। अब मैं इसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि आप फंक्शन में कैसे करेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये मैंने यहाँ पर किया तो इसने दिखाया टू, ठीक है, येलो कलर का इसमें शो करा। अब मैं इसको स्ट्रिंग में ले लेता हूँ, तो स्ट्रिंग में थोड़ा कलर चेंज दिखाएगा, लेकिन दोनों चलेंगे। तो अब यहाँ इसकी वैल्यू चाहे तो नंबर में हो, यानी कि इंटीजर या कोई भी नंबर में हो, या फिर स्ट्रिंग में, दोनों काम करेंगे। तो ये होता है union type. आपने हर जगह देखा होगा, आपने चाहे वो javascript या किसी भी लैंग्वेज में हो, union type होता है, ठीक है। अब देखिए काफ़ी लैंग्वेज में होता है union type.
अब यहाँ पर आप देखेंगे फंक्शन ले लेता हूँ मैं कोई भी, और इस तरह से अंदर आपने देखा होगा उसका टाइप डिक्लेयर करते थे आप नंबर, तो यहाँ हम रिटर्न करा लेते हैं, ठीक है। तो ये रिटर्न क्या होगा, एक नंबर रिटर्न होगा, यानी कि न्यूमेरिक वैल्यू। इस फंक्शन में मैं नंबर दूंगा, पास कराऊंगा, तो देखिए बिल्कुल ठीक चल रहा है। और जैसे ही मैं यहाँ पर इस फंक्शन में स्ट्रिंग पास कराता हूँ, जब ये कॉल करते हैं फंक्शन को इन्वोक करते हैं, तो यहाँ पर मैं स्ट्रिंग पास कराऊँ तो एरर थ्रो कर रहा है। देखो रेड कलर की वो आ रही वेब्स, तो यहाँ पर एरर शो कर रहा है। भाई ये आप स्ट्रिंग डालें, ये पैरामीटर, और ये यहाँ पर आपने नंबर दिया, तो मैं कोई बात नहीं, आप पाइप सिंबल लगाइए और उसका आगे लिख दीजिए स्ट्रिंग, दोनों की एरर ख़त्म होगी। तो देखिए typescript में ये खासियत है कि आपको कंपाइल करने से पहले ही आपको पता चल जा रहा है कि मुझे करना है क्या यहाँ पर, ठीक है। तो ये एरर जहाँ तक मैक्सिमम एरर आपकी वैसे ही कम हो जाएंगी, यहाँ पर रन टाइम में बहुत कम एरर बचेंगी आपकी। ये तो एक छोटा सा हम लिख रहे हैं स्क्रिप्ट, बाकी जब बड़ी बड़ी आप कोड लिखेंगे javascript के तो वहाँ पर ये कम से कम ही एरर जाने के चांस होंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं जो टाइप देख रहा हूँ फंक्शन का नंबर लिखा है, तो वहाँ भी आप लिख सकते हैं स्ट्रिंग में, यहाँ भी आप union type दे सकते हैं। ये देखिए स्ट्रिंग और नंबर, मैं इसको ओपन करूँगा तो कोई भी मिस्टेक नहीं आएगी यहाँ पर। तो ये था हमारा union type, ठीक है। तो इस typescript में union type, तो अब इसमें मैं एक एक्सप्रेशन, फंक्शन एक्सप्रेशन होता है जैसे एरो फंक्शन कहते हैं, वहाँ भी आप देख सकते हैं इसको, उसमें भी एक बार दिखा देता हूँ मैं। तो बस आपको एक बेसिक आ गया समझ में, तो ये इसी तरह से रहेगा, ठीक है। एक दो एग्जाम्पल और दिखा देता हूँ।
बैठे रहो लेके
यहाँ पर आइए
सोचो, बोला मत रहो मेरे नहीं सोचना
और ठीक है, मैंने इसको अभी कोड को पास कराया, नंबर और स्ट्रिंग दोनों का पास करा दिया मैंने, रिटर्न कराया दोनों में। देखिए जब मैं यहाँ पैरामीटर पास करूँगा तो यहाँ पर कोई मिस्टेक नहीं आने वाली है, स्ट्रिंग और
नहीं कर रहे
ठीक है दोनों ठीक है। और ऑटोमेटिक आप जब आप रिटर्न टाइप नहीं देते उसका तो वही रिटर्न टाइप ले लेता है जो आप यहाँ पर दे रहे हैं, ठीक है, पास करा रहे हैं। तो ये था दोस्तों union type. और यहाँ एक एग्जांपल और दिखाता हूँ। मान लीजिए मैंने लिखा लेट यूजर, जैसे आप मतलब ये मान के चलिए आप ऑब्जेक्ट बना रहे हैं, ठीक है, कोई ऑब्जेक्ट ले रहे हैं या फिर कोई interfce ले रहे हैं। तो अब तो आपको बेसिक पता चल गया, आप कहीं भी जहाँ भी आपको डेटा टाइप डिफाइन करना होता है किसी वेरिएबल का, ठीक है, तो आप हर उस जगह इस तरह से यूज कर सकते हैं union को, चाहे वो आप interfce हो। ये देखिए यहाँ पर interfce में भी दिखा दिया मैंने आपको, तो बेसिक आपके समझ में आ गया है, ठीक है। यूनियन javascript यूनियन का, typescript union का आपको समझ में आ गया। तो इस तरह से तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस तरह के वीडियोज़ मैं बनाता रहता हूँ और इतना कीमती समय आप वीडियो के लिए निकाल लें उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप शुरू से मेरी सीरीज़ देख रहे हैं, वीडियोज़ देख रहे हैं, तो आपको यहाँ पर कोई भी बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। वैसे तो मैं छोटे छोटे वीडियो बना रहा हूँ आसानी से समझाने के लिए, फिर भी समझ में आ जाएगा। तो यहाँ मैं एक और अब इस तरह से मैं देखो यहाँ पर एक पहले एग्जाम्पल दिया था ना पहले वीडियो में, मैं एक कार बना रहा हूँ, एक ऑब्जेक्ट जिसका टाइप है इंटरफेस, जो मैंने प्रोडक्ट लिया है, ठीक है, उसके टाइप में ये लिख देता हूँ प्रोडक्ट।
इसमें भी टाइम नहीं आ रहा जगह। और मैंने आज वर्क ऐसे जिसमें मंगाए पुराना कोई नहीं हो
तो इस तरह आप काम कर सकते हैं। मैंने एक बेसिक दे दिया, ठीक है, इस तरह से। तो मैं यहाँ देखिए चेंज करके दिखा रहा हूँ कोड का, एक बार स्ट्रिंग और एक बार नंबर में, दोनों काम कर रहे हैं।
सोचोगे आएंगी वो देख क ख ग लगे हैं,
बस इस वीडियो में इतना ही था दोस्तों।
सब पे मात्रा लगा के दे अपने आप।